Namskar dosto, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मेरा नाम है rishi और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना के बारे में। दोस्तों, मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना के अंतर्गत बिहार सरकार लड़कियों को चौवन हजार रुपये तक का लाभ देती है। इस लाभ को लेने के लिए आपको जो है आवेदन करना होता है। ये आवेदन किस प्रकार से होता है, इसमें लड़कियों को किस प्रकार से लाभ मिलता है, ये जो चौवन हजार रुपया बिहार सरकार के द्वारा लड़कियों को दिया जा रहा है, इसका लाभ आप किस प्रकार से ले सकते हैं, आज के इस वीडियो में पूरा डिटेल के साथ हम आपको बताने वाले हैं। आज के इस वीडियो में मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना के बारे में आपको पूरी जानकारी देंगे कि आप इसमें आवेदन किस प्रकार से करेंगे, इसमें आपको लाभ किस प्रकार से मिलेगा और ये जो चौवन हजार रुपया मैं आपको बता रहा हूँ ये पैसा आपको किस प्रकार से मिलने वाला है। तो वीडियो को लास्ट तक का देखते रहिए। उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, इस वीडियो को जितना हो सके शेयर कीजिए ताकि और भी लोगों को जानकारी मिल सके। चलिए शुरू करते हैं अपना आज का वीडियो। दोस्तों, सबसे पहले हम आपको जानकारी देते हैं कि ये मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना है क्या। तो दोस्तों, कन्या उत्थान योजना के अंतर्गत लड़कियों को चौवन हजार रुपया जो है सरकार लाभ देती है। ये लाभ इसलिए दिया जाता है ताकि जो लड़कियां हैं वो पढ़ सकें, ताकि उनको प्रोत्साहन राशि के रूप में उनको दिया जाता है, उनके माता-पिता को दिया जाता है, ताकि आर्थिक कमी के कारण उनको किसी भी प्रकार की परेशानी ना हो। तो इसके लिए जो है बिहार सरकार ने मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना का निकाला है। इस योजना में लाभ लेने के लिए आपको जो है ऑनलाइन आवेदन करना होता है, साथ में इसका आवेदन जो है ऑफलाइन भी आप कर सकते हैं। सबसे पहले हम आपको जानकारी देते हैं कि इसमें आपको लाभ किस प्रकार से मिलता है, यानी इसमें जो लड़कियों को पैसा मिलता है वो किस प्रकार से पैसा मिलता है और इसका लाभ आप किस प्रकार से ले सकते हैं। दोस्तों, मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना में लड़कियों को जन्म से ही लाभ मिलना शुरू हो जाता है। ये लाभ जो है उनको उनके माता-पिता को दिया जाता है जन्म से। इसके लिए आप जो है आवेदन यानी कि जन्म से लेके दो वर्ष के अंदर अंदर जो है आप बच्चियों का आवेदन यहाँ पे कर सकते हैं, वो भी ऑनलाइन। तो इसके लिए आप जो है आवेदन ऑनलाइन किस प्रकार से कीजिएगा इसके बारे में भी हम आपको जानकारी देंगे। तो यहाँ पे आपको किस प्रकार से पैसा मिलता है सबसे पहले मैं आपको वो जानकारी देता हूँ। दोस्तों, अगर आप मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना में अगर बच्चियों का जन्म के बाद यहाँ पे अगर आवेदन करते हैं तो कन्या के जन्म पर जो है यहाँ पे दो हजार रुपया सरकार के द्वारा दिया जाता है। साथ में दोस्तों, कन्या के एक वर्ष पूर्ण, पूर्ण होने पर एवं आधार पंजीकरण कराने पर एक हजार रुपया जो है सरकार के, सरकार के द्वारा दिया जाता है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो है कन्या के दो वर्ष पूरे होने पर टीकाकरण उपरांत में जो है यहाँ पे दो हजार रुपया फिर से उनके परिवार को दिया जाता है। उसके बाद दोस्तों क-, कन्या के प्रति वर्ष एक से दो पोशाक यानी छह सौ रुपया जो है उनके खाते में दिया जाता है। एक से दो पोशाक के लिए छह सौ रुपया उनके खाते में दिया जाता है। उसके बाद ज-, जब जो है ए, तीन से पाँच वर्ष के होते हैं तो उनको जो है पोशाक के लिए सात सौ रुपया दिया जाता है। उसके बाद प्रति माह छः से जब आठ साल के वो हो जाते हैं तो उनको जो है एक हजार रुपया सरकार के द्वारा यहाँ पे राशि दिया जाता है प्रति ईयर, यानी कि हर साल जो है उनको ये पैसा मिलता है छः से आठ साल के बीच में।
अगर वो होते हैं तो। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे प्रतिवर्ष अगर वो 9 साल से 12 साल के बीच में हैं तो उनको जो है पंद्रह सौ रुपया प्रति वर्ष उनको मिलने वाला है। उसके बाद दोस्तों जब वो लड़कियाँ इंटरमीडिएट उत्तीर्ण कर लेती हैं और वो अविवाहित रहती हैं, यानी कि उनका शादी नहीं हो, हुआ रहता है, तो उनको जो है दस हज़ार रुपये का प्रोत्साहन राशि बिहार सरकार के द्वारा दिया जाता है। उसके बाद दोस्तों अगर वही लड़कियाँ अगर स्नातक कर लेती हैं, यानी कि अगर वो ग्रेजुएशन कर लेती हैं, तो उनको जो है पच्चीस हज़ार रुपया बिहार सरकार के द्वारा मिलता है प्रोत्साहन के रूप में। तो इस प्रकार से दो, दोस्तों यहाँ पे जो है लाभ मिलता है मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना का। अब दोस्तों आपको बताते हैं कि बहुत सारे लोग ये सोच रहे होंगे कि हमने जो है यहाँ पे जन्म के टाइम से आवेदन नहीं किया तो मुझे किस प्रकार से यहाँ पे लाभ मिलने वाला है। दोस्तों आपको बता दें कि बहुत सारे ऐसे हैं जो कि जन्म के समय वहाँ पे इसका आवेदन नहीं कर पाए थे, तो उनको जो अगर वो इंटरमीडिएट पास कर लेते हैं कर लेते हैं तो उनको जो है दस हज़ार रुपया मिलेगा, और अगर स्नातक पास कर लेते हैं लड़कियां तो उनको जो है पच्चीस हज़ार रुपया मिलेगा। इसके लिए जो है आप बाद में भी आवेदन कर सकते हैं, लेकिन अगर आप जन्म के करते हैं तो आपको जो है बीच में मिलने वाला जितना भी पैसा है वो सारा पैसा भी दिया जाएगा। और अगर आप अभी इंटरमीडिएट पास करने के बाद आवेदन करते हैं तो आपको सिर्फ दस हज़ार रुपये का प्रोत्साहन राशि ही मिलने वाला है। अब दोस्तों आपको बताते हैं कि अगर लड़कियां जन्म से लेकर दो वर्ष के अंदर अगर बच्ची का आप जो है यहाँ पे आवेदन करते हैं तो वो आवेदन करने के लिए आपको किस प्रकार से आवेदन करना होगा। तो उस आवेदन को करने के लिए सबसे पहले आपको जो Service plus की वेबसाइट पे आना होगा, जो कि बिहार का Service plus का वेबसाइट है, उस पर आपको आना होगा। यहाँ आने के बाद आप समाज कल्याण विभाग की सामाजिक सुरक्षा योजनाओं की सेवाएं पे आपको जो है क्लिक करना है। अगर आपके घर में भी जन्म से लेकर दो वर्ष तक के जो है बच्चे हैं, यानी कि जिनका उम्र दो वर्ष के अंदर है, तो उनके लिए जो है आप यहाँ से आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने के लिए आपको करना क्या है, मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद कुछ इस प्रकार से आपको जो इंटरफेस खुल के आएगा। यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले आपको अपना यूजर आईडी और पासवर्ड बना लेना है, जो कि मैं यहाँ पे लॉगिन कर लिया हूँ इसलिए इतना सारा चीज़ दिखा रहा है। आपको जो है यहाँ पे दो तीन चीज़ें दिखाएगा। तो अप्लाई फॉर सर्विसेज जैसे ही कीजिएगा तो वहाँ पे ऑनलाइन का ऑप्शन आएगा, तो वहाँ पे क्लिक करके आप जो है इसके लिए यूजर आईडी और पासवर्ड बनवा सकते हैं। यूजर आईडी और पासवर्ड बनवाने के बाद दोस्तों आपको अप्लाई किस प्रकार से करना है मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप जैसे ही आप यहाँ पे अप्लाई फॉर सर्विसेज पे क्लिक करते हैं तो आपको जो है एक फॉर्म खुल के यहाँ पे चला आएगा। ये फॉर्म कुछ इस प्रकार से होगा, जैसा कि यहाँ पे अभी आप देख पा रहे होंगे कि मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना के अंतर्गत मुख्यमंत्री कन्या सुरक्षा योजना वर्ष जीरो से लेकर दो वर्ष आयु वर्ग की बच्ची के लिए आवेदन प्रपत्र वन। यहाँ पे जो है आप दो वर्ष के अंदर जितने भी बच्चियां हैं उनका जो है यहाँ पे आवेदन आपको कर देना है। यहाँ पे आवेदन करने के बाद दोस्तों आपको जो है ये लाभ जो मैंने यहाँ पे बताया कि जन्म से लेकर यानी दो हज़ार, एक हज़ार ये सब जो लाभ मिलता है, यहाँ तक आपको टेंथ तक जो लाभ मिलता है वो लाभ आपको यहाँ पर दिया जाएगा। उसके बाद दोस्तों आप अगर यहाँ पे जो है बहुत सारे लोग होंगे जो कि यहाँ पे आवेदन नहीं कर पाए होंगे या फिर उनके घर में जो है इंटर पास लड़कियां होंगी तो उनके लिए आप आवेदन किस प्रकार से कर सकते हैं उसके बारे में भी हम आपको जानकारी देंगे। तो दोस्तों इस प्रकार से तो आप जो है जन्म से लेकर दो वर्ष के अंदर जितने लड़कियां हैं उनके लिए आवेदन कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि वैसे लड़कियां जो यहाँ पे जन्म से लेकर अभी तक आवेदन नहीं करवाए थे उनको जो है इसका लाभ नहीं मिल रहा है, यानी कि कन्या उत्थान योजना का वो लाभ नहीं ले रहे हैं, तो वो किस प्रकार से लाभ ले पाएंगे। दोस्तों आपको बता दें कि अगर आप कन्या उत्थान योजना के लिए लाभ लेना चाहते हैं तो आपको जो है कम से कम इंटरमीडिएट पास होना जरूरी है, तभी आप जो है कन्या उत्थान योजना का लाभ ले सकते हैं। इंटरमीडिएट पास होने के साथ साथ आपको जो है यहाँ पे अविवाहित भी होना जरूरी है, तभी आपको जो है सरकार यहाँ पे लाभ देगी। अब लाभ लेने के लिए आपको जो है यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करना होगा। रजिस्ट्रेशन किस प्रकार से करना होगा मैं आपको दिखा देता हूँ। दोस्तों रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको जो Ekalyan की इस वेबसाइट पे आना होगा। मैं जो है यहाँ पे आपको वेबसाइट दिखा देता हूँ, एक सेकेंड। मैं जो है यहाँ पे आपको ये वेबसाइट आप देख पा रहे होंगे कि इस वेबसाइट पे आपको आना होगा। इस वेबसाइट है जैसा कि आप लोग जानते हैं कि यहाँ पे जो है प्रोत्साहन योजना के अंतर्गत आप लोग यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। तो उसी प्रकार से यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे आपको जो है आवेदन करना है, तो यहाँ पे आप रजिस्ट्रेशन आकर कर सकते हैं खुद से। यहाँ पे दोस्तों मैं आपको जो है स्टेप बाय स्टेप नहीं बताने वाला हूँ क्योंकि हमारे पास जो है यहाँ पे किसी का आवेदन करने के लिए नहीं है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना, मुख्यमंत्री बालिका माध्यमिक प्लस टू यानी कि जो इंटरमीडिएट पास हैं उनको प्रोत्साहन योजना 2019 का भी जो चल रहा है। अभी 2020 में जो लोग पास किए हैं उनके लिए अभी लिंक जारी नहीं हुआ है। अभी 2019 में जो पास किए हैं उनके लिए लिंक जारी हुआ है, वो लोग अभी आवेदन कर सकते हैं, यानी कि एक साल पीछे का वो लोग अभी आवेदन कर सकते हैं। 2020 का भी यहाँ पे जल्दी से जल्दी लिंक जारी कर दिया जाएगा। तो यहाँ पे आप इस प्रकार से कर सकते हैं। अब दोस्तों बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो कि यहाँ पे इंटरमीडिएट नहीं यानी कि स्नातक पास होंगे, यानी कि यहाँ पे जो है वो ग्रेजुएशन किए हुए होंगे। तो यहाँ पे मैंने आपको बताया था कि ग्रेजुएशन अगर आप कर लेते हैं तो आपको जो यहाँ पे पच्चीस हजार रुपया जो है लाभ मिलता है। तो इसके लिए भी आपको जो इसी वेबसाइट पे आना है। इस वेबसाइट का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर डायरेक्ट आप Ekalyan बिहार लिखिएगा तो आपको जो ये वेबसाइट गूगल में भी मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप आने के बाद आपको जो है नीचे करना है। नीचे के बाद आपको देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको कुछ इस प्रकार से दिखाई दे रहा होगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना, मुख्यमंत्री बालिका स्नातक प्रोत्साहन योजना, यानी कि यहाँ पे ग्रेजुएशन के लिए प्रोत्साहन योजना आवेदन हो रहा है। ये भी 2019 के लिए हो रहा है। दोस्तों 2020 में जो भी लोग पास किए हैं उनके लिए मैंने बताया कि लिंक जो है जल्दी ही जारी होगा। लिंक जब जारी होगा तो सभी के लिए फिर से लिंक जारी कर दिया जाएगा। अभी जो है 2019 का आवेदन हो रहा है, तो यहाँ पे जो है आवेदन अभी 2019 में जो लोग पास किए हैं वो आवेदन कर सकते हैं। तो इस प्रकार से दोस्तों अगर आपने पहले से कन्या उत्थान योजना का लाभ नहीं ले रहे हैं, अगर आपको लाभ लेना है तो आप जो है इस प्रकार से आवेदन कर सकते हैं। साथ में दोस्तों यहाँ पे आपको बता दें कि अगर अभी आपके घर में कोई दो वर्ष से नीचे की बच्ची हो तो उसका भी आवेदन कर सकते हैं, जिससे कि आपको जो है उसका पूरा लाभ मिल सके। यानी जो मैंने आपको चौवन हज़ार रुपया बताया वो पूरा आपको पैसा यहाँ पे मिल सके अगर आप दो साल के अंदर अंदर इसका रजिस्ट्रेशन कर देते हैं तो। तो इस प्रकार से आप जो है मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना का लाभ ले सकते हैं और यही है मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना। I hope दोस्तों मैंने आपको पूरा जानकारी दे दिया कि किस प्रकार से आपको जो कन्या उत्थान योजना में लाभ मिलता है, किस प्रकार से आपको जो है आवेदन करना होता है। हालांकि दोस्तों मैंने जो है यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप आपको आवेदन करके नहीं बताया क्योंकि मेरे पास किसी का आवेदन करने के लिए नहीं था। अगर आप लोग कमेंट करते हैं और बताते हैं कि मुझे जो है यहाँ पे आवेदन करके आपको दिखाना चाहिए तो मैं जरूर यहाँ पे जो है आपको आवेदन करके भी दिखाऊंगा और एक स्टेप बाय स्टेप वीडियो आपको जरूर बनाकर दूंगा। I hope दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए इस वीडियो को, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, साथ ही शेयर कीजिए इस वीडियो को ताकि और भी लोगों को जानकारी मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।